नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं FRAUD loan apps प्रॉब्लम्स के बारे में। जी हाँ, फर्जी लोन एप्लीकेशन से अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको हैरेसमेंट किया जा रहा है, आपको परेशान किया जा रहा है, तो आपको आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप कैसे जो है उन सभी परेशानियों से बाहर निकल सकते हैं। और फेक FRAUD loan एप्लीकेशन अगर परेशान करें तो सिर्फ ये दो काम कर लेना, तुरंत आराम मिल जाएगा, सिरदर्द-टेंशन खत्म। जी हाँ, यही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए एक जरूरी बात और बता दूं, अगर आपने इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक वॉच कर लिया तो यकीन मानिए आप एक रुपए भी नहीं चुकाएंगे किसी भी फर्जी लोन एप्लीकेशन का। अब इसके पीछे क्या रीजन है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और ये एक न्यू अपडेट है मार्च 2024 की। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही जरूरी बात बता दूं। देखिए, जितने भी लोन एप्लीकेशन जो कि सेवन डेज का लोन प्रोवाइड कराते हैं, जिनका लोन सिविल में शो नहीं होता है, ठीक है, और इनका जो टेन्योर है सेवन डेज या एट डेज नाइन डेज के आसपास ही रहता है, ठीक है, और कभी-कभी टेन डेज के लिए भी दे देते हैं। और कुछ कुछ लोन एप्लीकेशन जो फर्जी होती हैं, ज़्यादा महान होती हैं, वो आपको हो सकता है और भी ज़्यादा दिनों का टेन्योर दे दें, लेकिन वो जो आपसे वसूली करेंगे ना वो बहुत अधिक करेंगे। उनका लोन आपके सिविल में शो नहीं होगा। जब आप उनसे लोन एग्रीमेंट लेटर या सैंक्शन लेटर वगैरह मांगेंगे तो आपको वो कोई भी लेटर प्रोवाइड नहीं कराएंगे। वो क्या करेंगे, आपको एक फर्जी लोन एग्रीमेंट लेटर दे देंगे और उस पर किसी भी एनबीएफसी का नाम रैंडमली उस पर लिखा होगा और आप जो है समझेंगे कि ये जेन्युइन है, असली है। तो अगर आप सिविल चेक करेंगे तो सिविल में आपको उनका लोन शो नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे जिस जितने भी एप्लीकेशन है जो कि आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट की परमिशन ले लेते हैं स्टार्टिंग में, ठीक है, हालांकि बहुत सारे जेन्युइन एप्लीकेशन भी लेते हैं लेकिन उनका रीजन अलग होता है, वो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट का मिसयूज नहीं करते, लेकिन फर्जी लोन एप्लीकेशन आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट का मिसयूज करते हैं। ये क्या करेंगे, ये आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट की परमिशन लेंगे, मैसेज की परमिशन लेंगे, मीडिया गैलरी स्टोरेज की परमिशन लेंगे और उसके बाद फिर आपको ब्लैकमेल करेंगे उन्हीं कॉन्टैक्ट लिस्ट के नाम पर। एक और इनकी पहचान बता दूं, ये जो आपको लोन देंगे वो बहुत ही कम प्रोवाइड कराएंगे। मतलब कि अगर आपने यहाँ से दस हज़ार का लोन अप्लाई किया तो आपके बैंक अकाउंट में आएंगे केवल छः या सात हज़ार रुपये, बाकी ये तीन चार हज़ार रुपये जो वो खा जाएंगे, प्रोसेसिंग फी, फाइल चार्ज, पता नहीं कौन कौन से चार्ज लगा देते हैं, ठीक है। और अगर ये आपको पाँच हज़ार रुपये देंगे तो बैंक अकाउंट में आएंगे तीन हज़ार रुपये, अगर ये आपको दो हज़ार रुपये देंगे तो बैंक अकाउंट में आएंगे बारह सौ रुपये। इस प्रकार से ये खेल करते हैं। मतलब इनका कहना ही क्या है कि अगर आपने इनको एक बार रिपेमेंट कर दिया तो ये क्या करेंगे, दोबारा से ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर देंगे आपकी विदाउट परमिशन, और फिर से आपको इनको रुपये पे करने होंगे। कभी कभी ऐसा भी मैंने देखा है कि एक बार अगर आपने रिपेमेंट कर दिया, दोबारा से फिर इनके नए कोई रिकवरी एजेंट का कॉल आएगा आपके पास, वो बोलेगा कि आ, आप वो यूटीआर नंबर भेजो, कोई यूटीआर नंबर वगैरह पता नहीं क्या क्या आजकल चल गया है जहां पर आपने पेमेंट किया है, और हम देखेंगे कि वो पेमेंट अपडेट हुआ है नहीं हुआ है। उसके बाद वो थोड़ी देर बाद आपके पास कॉल करेगा, बोलेगा हमारे पास कोई आपका पेमेंट नहीं आया है, अगर आपने पेमेंट नहीं किया, आपने गलत नंबर पर पेमेंट कर दिया है, अगर आपने पेमेंट नहीं किया तो आपकी अभी हम एडल्ट फोटो बना के, न्यूड फोटो बनाकर आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में हम जो है वो व्हाट्सअप कर देंगे। अब ऐसे में कोई भी यूजर होता है, मान लीजिए कोई भी है, एक्स वाई जेड कोई भी पर्सन हो सकता है, मेल फीमेल, बूढ़ा बुजुर्ग जवान, कोई भी व्यक्ति या बच्चा, ये डर ही जाएगा। अगर किसी के साथ भी आप ऐसी कोई बात बोलोगे तो वो तुरंत एकदम से सहम जाएंगे और फिर वो पेमेंट करना स्टार्ट कर देंगे या कहीं से भी रुपए की जुगाड़ करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये करते क्या है, ये इनके पास आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट होती है तो इनके पास एक हथियार होता है कि हम कॉन्टैक्ट लिस्ट के नाम पर वसूली कर सकते हैं।
और ये ज़्यादातर जो लोग हैं वो बाहर से आउट ऑफ इंडिया से गैंग ऑपरेट कर रहे हैं, ये लूटने वाला पैसे वसूलने वाला गैंग वो बाहर से ऑपरेट कर रहे हैं। इन जो ऐप, ये जो एप्लीकेशन है इनके जब मैं इंटरफेसेस देख रहा हूँ, मतलब जहाँ पर ये ऐड रन करते हैं इंस्टाग्राम वगैरह पर या फेसबुक वगैरह पर, वहाँ पर कुछ ऐसे मैंने वर्ड डिडक्ट डिडक्ट किए हैं, या बोल सकता हूँ मैंने कुछ ऐसे वर्ड सर्च किए हैं जिसमें मैंने इंडोनेशियन लैंग्वेज देखी है, ठीक है। तो आ, बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं नहीं आप तो बोलते हो कि पाकिस्तान से, जी हाँ इसमें इन्वॉल्वमेंट है चाइना का, पाकिस्तान का, इंडोनेशिया का, इसके आसपास की कंट्रीज को। आप बीती आप कुछ न्यूज़ वगैरह पढ़ लो, आपको पता चल जाएगा कि कैसे ये रैकेट चल रहा है, ठीक है, किस प्रकार से यहाँ पर पैसे बांटे जाते हैं, किस प्रकार से यहाँ से पैसे वसूले जाते हैं। मैंने बहुत सारी न्यूज़ पढ़ी है, बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं, मेरे को इनके बारे में मैक्सिमम बातें पता है, ठीक है। दुबई बेस भी रैकेट चल रहे हैं। तो अब इनका काम क्या है, आ, ये क्यों रन करते हो, क्यों पैसे देते हैं, क्यों वसूली करते हैं? क्योंकि भैया सबको पैसे पैदा करना अच्छा लगता है, भाई इनका काम है ये दस रुपये देंगे आपसे एक हज़ार रुपये वसूल लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम तो आप ये करें कि इनके जो आप रिपेमेंट करते हैं वो करना कर दें तुरंत तत्काल बंद, ठीक है। जैसे ही अगर आपने ये वीडियो देखी मेरी, आपको पता चला है लोन एप्लीकेशन फ्रॉड है, तुरंत रिपेमेंट स्टॉप कर दें, कोई पैसा पे ना करें, पहले करें इनसे बचने का इलाज। अब इलाज क्या है, जो आपको सिरदर्द होता है, अनिद्रा है, बेचैनी है, इसका इलाज ये है अपना फोन आपको स्विच ऑफ करना है। अब वो भी मैं बताऊंगा वो कब करना है, आपको तुरंत ही नहीं करना है। पहले आप जाइए नियरेस्ट पुलिस स्टेशन, जितने भी नंबर से आपके पास कॉल्स आ रही हैं उन सारे नंबर को पुलिस को प्रोवाइड कराइए। नियरेस्ट अगर कोई साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन है बहुत ही बेस्ट है, ऑनलाइन साइबर क्राइम पोर्टल में भी कंप्लेंट रजिस्टर कर सकते हैं, वो भी आपके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तक फॉरवर्ड कर दी जाती है, ठीक है। आ, अगर आप चाहें तो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाकर विजिट कर सकते हैं, वहां पर आप कंप्लेंट लिखा सकते हैं इनकी। तो आप, और मैंने देखा है अक्सर जो जिला मुख्यालय होते हैं पुलिस के, वहां पर अक्सर साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन होता है, ठीक है। तो आप वहां पर विजिट कीजिए और उन्हें बताइए कि मेरे साथ में ऐसे ऐसे एक ऑनलाइन फ्रॉड हो गया, मैंने कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल की थी, तब मुझे पता नहीं था कि एप्लीकेशन एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन नहीं है। बाद में मुझे पता चलता है कि एप्लीकेशन जो है वो फ्रॉड है, फर्जी है, कोई इनकी एनबीएफसी नहीं, कोई बैंक नहीं। चूंकि भारत में लोन प्रदान करने के लिए किसी भी ऑनलाइन लेंडिंग पार्टनर का एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड होना अनिवार्य है। तो दैट्स वाई कि ये जो है वो FRAUD loan एप्लीकेशन है, क्योंकि इनका लोन ना तो सिविल में शो होता है, ना इनकी कोई एनबीएफसी है, ना इनकी कोई बैंक है। जो इन्होंने एनबीएफसी या बैंक के नाम यूज कर रखी है वो भी एकदम फर्जी तरीके से यूज कर रखी है, ठीक है। आपको ये बोलना है और जो भी आपके साथ में हैरेसमेंट हो रहा है वो सभी आपको बोलना है। और हाँ, मैंने एक बात और देखी है, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उनको मैंने बोला था साइबर क्राइम में आप रिपोर्ट कर दो, तो उन्होंने जब रिपोर्ट की थी तो उनको वो अमाउंट जो है वो होल्ड करा गया उनका, और हो सकता है शायद एक दो दिन में उनको वापस भी प्राप्त हो जाए, ठीक है। तो जो उन्होंने रिपेमेंट कर दिया है वो भी वापस मिल सकता है आपको, ध्यान रखिएगा, वो भी आपको वापस मिल सकता है रिपेमेंट जो आपने किया है वो आप ट्रांजैक्शन वगैरह उनको बताइए, वो वहां पर जहां तक मुझे ऐसा लगता है कि साइबर क्राइम पुलिस जो है वो ये बात बोलती है कि हम कोशिश करेंगे आपका यहाँ से रिफंड दिलाने की, ठीक है। अब मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात और बता दूं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डर जाते हैं, पुलिस कंप्लेंट नहीं कराते हैं, फोन स्विच ऑफ कर लेते हैं। तो ऐसा मत कीजिए, हालांकि इससे भी आपको रिलीफ मिल जाएगा, ऐसा नहीं है कि इससे रिलीफ नहीं मिलेगा। वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉन्टैक्ट करेंगे, कॉन्टैक्ट वालों से इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है किसी को भी, डायरेक्ट ही कोई आपको परेशान कर सकता है, ट्रिगर कर सकता है। ऐसे नहीं ट्रिगर कर सकता कि वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करे और आप ट्रिगर हो जाए, ठीक है। तो बहुत सारे लोग डायरेक्ट फोन स्विच ऑफ कर देते हैं, तो उससे बेटर तरीका ये है, पुलिस कंप्लेंट की कॉपी या ऑनलाइन जो भी आपने कंप्लेंट की उसकी कॉपी आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाइए। उसके बाद आप उसको सभी कॉन्टैक्ट लिस्ट में बारी बारी करके सेंड कर दो। एक बार में सब पर सेंड नहीं होता, आप भी जानते हैं, शायद एक बार में चार या पांच पर सेंड होता है। तो ऐसे करके आप सभी जितने भी आपके कॉन्टैक्ट है, सौ, दो सौ, पाँच सौ, उन सभी पर आप सेंड कर दो।
और साथ में वहाँ पर एक बात और लिख दो, आ, कुछ लाइन्स वगैरह ऐड कर लेना कि मुझे पता नहीं था कि लोन एप्लीकेशन जो है फ्रॉड है या मैंने कहीं लिंक पर क्लिक कर दिया था जिस कारण मैं आज परेशानी में फंस गया हूँ। ये लोग मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, हैरेसमेंट कर रहे हैं। अगर आपके पास कोई भी कॉल आता है मुझसे जुड़ा हुआ तो आप इसको तत्काल ब्लॉक कीजिए। और जो है कभी भी हमारे अगर कोई भी मैसेज आता है जिसमें कि वो कोई भी व्यक्ति मेरे बारे में कोई जानकारी लेना चाहता है तो उनसे कभी भी बात ना करे, ठीक है। और मैंने इसकी शिकायत नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में रजिस्टर करा दी है, पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है। इसलिए मैं आप लोगों को सूचित कर रहा हूँ कि किसी भी कॉल का आंसर ना करें जो कि मुझसे संबंधित हो, या किसी भी मैसेज का आंसर ना दें जो कि मुझसे संबंधित हो। अब इससे फायदा क्या होगा, एक तो आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट में सबको पता चल जाएगा कि आपके साथ में कोई फ्रॉड हो गया है, इसकी आपने पुलिस कंप्लेंट रजिस्टर कराई, क्योंकि जनरली आदमी मानता नहीं है, उन्हें ऐसा लगेगा कि हो सकता है आपने लोन लिया है या आप चुकाना नहीं चाह रहे हो, ठीक है। जब वो पुलिस कंप्लेंट की कॉपी देखेंगे, जो भी आप पुलिस कंप्लेंट में ब्लर करना चाहो पार्ट, वो ब्लर कर देना, कोई दिक्कत की बात नहीं। बहुत सारे लोग नहीं बताना चाहते हैं कि लोन एप्लीकेशन है, तो आप लोन एप्स की वो जो पार्ट होगा उसको ब्लर कर देना, केवल इतना बोल देना कि मैंने धोखे से किसी ऐप्स के लिंक पर क्लिक कर दिया था, ऐसे करके बस इतना ही बोलना आपको, ठीक है। और मेरे साथ में ऐसे ऐसे फ्रॉड हो गया है, तो ऐसा करके आप सभी को मैसेज कीजिए। उसके बाद अपने फोन को कीजिए स्विच ऑफ, और फोन स्विच ऑफ करने के बाद सबसे बड़ा जो आपको काम करना है, फोन स्विच ऑफ करने से पहले वो ये काम करना है, आपको अपना व्हाट्सएप परमानेंटली बंद करना है। हो सके तो व्हाट्सएप अनइंस्टॉल कर दो, उसका डेटा वगैरह बैकअप लेके उसको अनइंस्टॉल कर दो, जिससे कि आपके उस नंबर पर अगर कोई भी मैसेज आता है तो वो डबल टिक ना हो, ठीक है। एक होता है सिंगल टिक, एक होता है डबल टिक और एक होता है डबल ब्लू टिक। यही होता है ना व्हाट्सएप पर। अगर सिंगल टिक गया तो मैसेज डिलीवर नहीं हुआ है, तो बिल्कुल यही होना चाहिए। जब वो फर्जी लोन एप्लीकेशन के रिकवरी एजेंट आपके पास मैसेज करें तो वो सिंगल टिक जाए। अब जब सिंगल टिक जाएगा तो उनको लगेगा मैसेज डिलीवर नहीं हो रहा है, वो क्या करेंगे, फिर वो आपको कॉल करने की कोशिश करेंगे, कॉल करेंगे नंबर स्विच ऑफ मिलेगा, ठीक है। तो वो इरिटेट होकर क्या करेंगे, आपका कोई फोटो जो भी आपने सेल्फी वगैरह दी होगी, या हो सकता है आपका कोई फोटो मॉफ करके आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में भेजने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वहां से भी रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा उनको। एक या दो दिन में इनका दिमाग बिल्कुल ठिकाने पर आ जाएगा, कोई इनको रिपेमेंट नहीं करना। आप आप यकीन मानिए, आप ये करके देखिए, थोड़ा सा आप हिम्मत रखिए, सब्र रखिए, फोन को स्विच ऑफ कीजिए, ठीक है। और फोन को आप पंद्रह से बीस दिन स्विच ऑफ कर लो, बस इतना ही काफी है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं ना एक महीने के लिए कर ले, बहुत अच्छी बात है, एक महीने के लिए कर लेते तो, लेकिन मेरा ये कहना है कम से कम पंद्रह बीस दिन तो आप फोन को स्विच ऑफ कर लो, व्हाट्सएप बिल्कुल परमानेंटली बंद कर दो, मत देखो किसका क्या मैसेज आ रहा है। और बाकी फिर इनके कॉल्स वगैरह आना आपके पास बंद हो जाएंगे, क्योंकि इनको पता चल जाएगा कि आप बंदा जो है वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देगा, ठीक है। तो बस आप इतना कर लीजिए, पुलिस कंप्लेंट रजिस्टर कराइए, और पुलिस कंप्लेंट में एक बात और ऐड करा दीजिएगा कि मुझे डर है कि ये लोग मेरे आधार कार्ड पैन कार्ड का भी मिसयूज कर सकते हैं, जिससे कि इन फ्यूचर आपके आधार कार्ड पैन कार्ड का मिसयूज हो तो आप इस कॉपी को वहां पर लगा सकें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। एक भी रुपये आपको चुकाने की जरूरत नहीं है। अगर आपने एक रुपये भी इनको सिंगल रुपये भी रिपेमेंट कर दिया तो इनके लालच और ज़्यादा बढ़ जाएगा और ये फिर आपसे और ज़्यादा पैसा निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और आपको ब्लैकमेल करेंगे और आपको हैरेसमेंट करेंगे। ये आपको ट्रिगर तभी कर पाते हैं जब ये जो फोन है इसके थ्रू ये आपसे कॉन्टैक्ट में रहते हैं। मान लीजिए मैं आपसे कॉन्टैक्ट में हूँ फोन के थ्रू, तभी तो मैं आपको ट्रिगर कर सकता हूँ। अगर मैं अपना कनेक्शन ही आपके साथ में कट कर दूँ तो आप कुछ कर सकते हैं। आप किसी मेरे फ्रेंड को कॉल करेंगे, वहाँ से प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। देखो डायरेक्टली जो बात करने में मजा है वो किसी थर्ड पार्टी के थ्रू बात नहीं की जा सकती। तो याद रखो, अगर आप कॉन्टैक्ट बंद कर देंगे इनसे बिल्कुल परमानेंटली तो ये आपका पीछा छोड़ देंगे, क्योंकि इनके पास और भी काम है। आप जैसे जाने कितने लोग हैं जिनको ये लूटते हैं दिन भर में, पता नहीं कितनी इनकी रिकवरी होती है, मतलब क्या ही बताऊं, काउंटलेस है, कितना रुपए लोगों से लूट लेते हैं। तो बिल्कुल ऐसी गलती ना करें, फ़ोन को स्विच ऑन ना करें, स्विच ऑफ रखें, व्हाट्सएप परमानेंटली बंद कर दें, और हो सके तो वो नंबर को परमानेंटली ही बंद कर दूँ। अगर ऐसा पॉसिबल है, अगर आपके बैंक वगैरह में लगाए नंबर, आधार कार्ड में लगाए, पैन कार्ड में लगाए, तो उसको अपडेट कराओ नया नंबर और इस नंबर को परमानेंटली बंद करो, बिल्कुल बंद कर दो।
ठीक है। और उसके बाद आराम से अपनी चैन से सो जाओ, अनिद्रा के शिकार हो तो नींद लो पूरी, ठीक है। दिमाग बिल्कुल दुरुस्त करो और अपने काम पर फोकस करो। कोई फर्जी लोन एप्लीकेशन के जाल में नहीं फंसना। दोबारा कभी इन फर्जी लोन एप्लीकेशन को ना तो आपको इंस्टॉल करना है, ना इनसे लोन अप्लाई करना है, ना इनसे कभी लोन लेना है। अगर आप एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिए। सभी सेफ और सिक्योर एप्लीकेशन है। True Balance, Branch, Pocketly के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप मेरे लिंक से वहाँ पर लोन अप्लाई करेंगे, ज़्यादा आपके चांसेस रहेंगे लोन अप्रूव होने के। सभी एप्लीकेशन एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है वो। लिंक डिस्क्रिप्शन में। लोन अप्लाई करने से पहले terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this app का सेक्शन वगैरह जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। मिलता हूँ फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।